दोस्तों देखिए, आपके सामने मेरा ये करी पत्ता का पौधा है और इसकी हाइट करीब इस समय दस फीट ऊंची हो गई है और आप देख सकते हैं पौधा कितना घना है। इससे पहले मैं एक वीडियो बनाया था कि करी पत्ते को किस तरह से केयर करें और कौन सी खाद डालें और उसे घना करने के लिए क्या करें। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको करी पत्ते के फ़ायदे, इनके क्या उपयोग हैं, स्वास्थ्य के लिए कितना फ़ायदेमंद है, वज़न घटाने में कितना ज़्यादा काम करता है, ये सब बात की जानकारी हम इस वीडियो में आपको देंगे। इससे पहले हम आपको एक चीज़ बता दें दोस्तों, देखिए ये सब ये करी पत्ता के आपको फल दिखाई दे रहे हैं, ये सब फल लगे हुए हैं। तमाम लोग फल देखे होंगे, कुछ लोग नहीं देखे होंगे, तो आपके सामने ये सब फल है। दोस्तों इसके बारे में एक जानकारी ज़रूरी है कि अगर ये फल पक जाता है तो इसके गूदे को आप खा सकते हैं, लेकिन इसकी गुठली में टैक्सिन होता है और जहरीला है, स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, तो कृपा करके खाने में इसकी गुठली का प्रयोग ना करें। आगे हम इस पौधे के फ़ायदे के विषय में, बेनिफिट के विषय में बात करेंगे। दोस्तों उससे पहले हम आपसे एक निवेदन करते हैं कि मेरे पहले वाले करी पत्ता को घना करने का, केयर का और खाद कौन सी दें, इसका वीडियो का हम लिंक दे देंगे, उसे ज़रूर देखिए। और मैं हूं रामअवध सिंह यादव और आप देख रहे हैं Grandpa Garden. दोस्तों हम आपसे एक निवेदन करते हैं कि अब तक अगर आपने मेरे चैनल Grandpa Garden को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपा करके सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन की घंटी ज़रूर दबा दें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और वीडियो को अंत तक देखें, अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें। दोस्तों बात करें करी पत्ते में कौन कौन से तत्व पाए जाते हैं, तो सौ ग्राम करी पत्ते में आपको मिलेगा कैल्शियम की मात्रा आठ सौ दस मिलीग्राम, फास्फोरस आठ सौ मिलीग्राम, आयरन की मात्रा तीन पॉइंट एक मिलीग्राम होती है। इसके अलावा करी पत्ते में कैरोटीन, निकोटेनिक एसिड तथा विटामिन सी पाया जाता है, विटामिन ए भी मौजूद होता है। तो दोस्तों आगे हम बात करते हैं इसके फ़ायदे की। सबसे पहला जो करी पत्ता काम करता है हमारे स्वास्थ्य के लिए, तो यह हमारे शरीर के वज़न को घटाने में बहुत ज़्यादा मददगार होता है। दोस्तों N C B I, National Centre of Biotechnology Information के शोध की अगर एक रिपोर्ट को आधार माने तो करी पत्ते में डाइक्लोरोमेथेन, एथिल एसीटेट और महानिम्बाइन जैसे खास तत्व पाए जाते हैं। इन तत्वों में वजन को घटाने, कोलेस्ट्रॉल को कम करने की क्षमता पाई जाती है। इस आधार पर हम कह सकते हैं कि पढ़ी करी पत्ता का उपयोग करने से हमारे शरीर का वजन घटता है, कम होता है, हमारा शरीर भारी से हल्का होता है। दोस्तों इसका अगला फ़ायदा, यह डायबिटीज़ में, डायबिटीज़ के रोगी के लिए बहुत काम की चीज़ है।
कड़ी पत्ते में हाइपोग्लाइसेमिक गुण पाया जाता है, जो शुगर लेवल कम करने में सहायता करता है। दोस्तों, अगला फ़ायदा डायरिया से बचाव। अगर विशेषज्ञों की माने तो उनके अनुसार इसमें कार्बोजोले एल्कलाइड्स पाया जाता है, जिसमें डायरिया से बचाव की क्षमता होती है। दोस्तों, करी पत्ता दिल और हृदय के लिए फ़ायदेमंद है। करी पत्ता को कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने का काम करता है, जो हृदय को स्वस्थ रखने के लिए ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, अगर कड़ी पत्ते का इस्तेमाल करेंगे तो हमारा कोलेस्ट्रॉल नियंत्रित होता है। अगला फ़ायदा, यह इन्फेक्शन संक्रमण से हमारे शरीर की सुरक्षा करता है। इसके तेल में एंटीबायोटिक और एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं, जो बैक्टीरिया और फंगल प्रभाव को कम करने में लाभकारी होते हैं। दोस्तों, त्वचा के लिए फ़ायदा, क्योंकि इसमें एंटीऑक्सीडेंट के गुण गुण पाए जाते हैं, जिसकी वजह से ये तरह तरह के सौंदर्य प्रसाधन बनाने में, इसका आयुर्वेदिक औषधि बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। यह त्वचा के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। दोस्तों, एनीमिया, ये एनीमिया को कंट्रोल करने में बहुत सहायता करता है। अगर एक शोध के अनुसार माने तो कड़ी पत्ते में एंटी एनीमिया गुण पाया जाता है, जो एनीमिया कम कर सकता है। कड़ी पत्ता में दोस्तों कैल्शियम पाया जाता है, आयरन पाया जाता है, जिंक पाया जाता है और वेनेडियम जैसे खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, जो कि एनीमिया को कम करने में मदद करते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से हम कह सकते हैं कि कड़ी पत्ता एनीमिया को कम करने में काफ़ी मददगार है। दोस्तों, अगला फ़ायदा लीवर के लिए। दोस्तों, एक शोध के अनुसार कड़ी पत्ते में टैनिन और कार्बोजोले एल्कलाइड जैसे तत्व होते हैं, जो कि हेपेटाइटिस और सिरोसिस जैसे खतरों को कम कर सकते हैं। दोस्तों, इसका अगला जो फ़ायदा होता है, ये कड़ी पत्ता के अंतर्गत सूजन को कम करने वाले गुण होते हैं। कड़ी पत्ता में एंटी इन्फ्लामेटरी गुण पाए जाते हैं, जो सूजन को कम करने में मदद करते हैं। इस वजह से कई कंपनियां आयुर्वेदिक दवा बनाने में कड़ी पत्ता का इस्तेमाल करती हैं। दोस्तों, अगला फ़ायदा, ये कड़ी पत्ता आँखों के लिए भी लाभदायक होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि विटामिन ए लाखों आँखों के लिए लाभदायक होता है और कड़ी पत्ते में विटामिन ए भरपूर मात्रा में मौजूद होता है। तो दोस्तों, इसके अलावा इसमें कैरोटीन पाया जाता है, निकोटेनिक एसिड पाई जाती है तथा विटामिन सी पाया जाता है। दोस्तों, आगे हम आपको बता दें कि कड़ी पत्ते का उपयोग किस तरह से करें। तो दोस्तों, इसे आप मसाले के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। दाल, सब्जी, कढ़ी, उसकी सुगंध बढ़ाने के लिए, आप कर सकते हैं। नारियल की चटनी में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कड़ी पत्ते के पकौड़े बना के आप खा सकते हैं। दोस्तों, एक चीज़ आपको हम यह बता दें कि एक बार के भोजन में आपको करी पत्ता की मात्रा जो है संख्या आठ या दस से ऊपर नहीं लेना है, क्योंकि कहा गया है कि अति सर्वत्र वर्जयेत, अधिकता किसी चीज़ का भी नुकसानदायक है, तो इसकी मात्रा सीमित लें। आठ दस पत्ते आप रोज़ खा सकते हैं। इसके पत्तों को खाली पेट पानी से धो करके आप आठ दस पत्ते खा सकते हैं, जो कि अगर आप खाते हैं तो इसका प्रभाव दो चार महीने के बाद आपको दिखाई देगा। आपका वज़न बहुत धीरे धीरे चार पाँच महीने में दिखाई देगा, वज़न काफ़ी कम हो जाएगा, शरीर हल्का हो जाएगा। हमने इसका इस्तेमाल किया है और करीब दो तीन साल में लगातार इस्तेमाल करने से मेरा वज़न नब्बे किलोग्राम से पचहत्तर किलोग्राम पर आ चुका है। साथ में मॉर्निंग वॉक भी करते हैं और नीम का मीठी नीम का पत्ता भी खाते हैं। दोस्तों, नारियल के तेल का और कड़ी पत्ते के पेस्ट को एक साथ मिला के गर्म कर लेंगे और गर्म करने के बाद इसका हम उपयोग बालों में भी कर सकते हैं। पानी में उबाल कर बाल को धो भी सकते हैं। दोस्तों, अगर बात करें नुकसान की तो कोई मतलब ख़ास नुकसान कड़ी पत्ते के इस्तेमाल से देखे नहीं गए हैं। फिर भी अति सर्वत्र वर्जयेत, इसको खाने से एलर्जी का असर मालूम पड़ सकता है। अगर आपको ऐसा लगता है कि इसको खाने से शरीर में एलर्जी उत्पन्न हो रही है तो इसका इस्तेमाल न करिए। करी पत्ता का पेस्ट या तेल लगाने से कुछ लोगों को जलन हो सकती है, तो अगर आपको ऐसा लगे कि पेस्ट लगाने से त्वचा में जलन हो रही है तो कृपा करके इसका इस्तेमाल ना करें। और दोस्तों, इस तरह से हमने आपको करी पत्ता के फ़ायदों के विषय में पूरी जानकारी दिया और कैसे उपयोग करें इसके बारे में भी संक्षेप में बताए। दोस्तों, आप भी करी पत्ता का एक पौधा अपने घर में ज़रूर लगाइए और इसे दाल में, सब्जी में या अन्य तरीक़ों से इस्तेमाल करिए। यह हमारे और आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। दोस्तों, अंत में आपसे एक बार फिर निवेदन करते हैं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपा करके कर दीजिए। आगे फिर किसी वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी लोग स्वस्थ रहें, बाबा विश्वनाथ से मेरी यही मनोकामना है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।